इन्डिया खुद हमारे लोगों को जुवाओं को भड़काता नजर आया आपने देखा होगा तो इसी में जैसे हम जानते हैं विधर खानौरी बॉर्डर के उपर सीधी नहीं जो किसान खेतों में थे सैड में तो साइड से गोली मार कर सर पर एक जुवा को शुब करण सिंग उसकी का उसकी मौत हो गए तो आज पूरे किसान मजदूर लहर के लिए बड़ा दुखत दिन है इतना बड़ा परहार केंदर की मोधी सरकार ने हमारे उपर किया है और दूसरा यहां कहले यह नहीं हुआ यहां लगबग सौ से अधिक हमारे किसान मजदूर जब उन्होंने हमला क किया उसमें जखमी हो गए हैं और वो सरकारी हस्पितालों में नहीं जाते हैं उनको डर है हमारे उपर सरकार परच्चा करेगी शनाक्त हो जाएगी तो यह भी युवाओं को डर लग रहा है इसी के साथ साथ जो अर्द सैनिक फोर्स से हर्याना की पोलिस थी उन्होंने गाड़ियां थी उनको तोड़ा गया और इधर से साथ जुवाओं को उठा कर ले गई हर्याना पोलिस उनको मारा पीटार फिसके खेतों में फेका गया बोरी में डाल कर पीटा गया तो बहुत बड़े पैमाने पर जबर केंदर सरकार द्वारा हमारे उपर किया गया तो आ पुल-कुल ब्लैक डे की ओर से इसको मनाएंगे और पूरे देशवर में सभी देश वासियों को एक सो चालिस करोड़ लोगों को अहवान करेंगे पिआप हर घर में काला जंडा लगाएं हर तरह के आपके विकल में काला जंडा लगाएं और ये देश का किसान जो अंदात है उसके हक में आवाज उठाएं पी इस देश में जैसे जमूरियत है लोकतंतर है यह लोकतंतर का कतल किया गया हमें ना तो पीस फुली ढंक से आगे बढ़ने दिया जा रहा है और ना हमारी मांगे सुनी जा रही है देखिए अगर युवनो की चाटरा आप 1948 की देखे उसकी 20 के एक भाग में लिखा है आप असेंबली कर सकते हैं पीस फुली को आपके पास को आमन नहीं होना चाहिए तो उनमें भार सरकार का समझावता हमारे देश का सहवदान देश की 19 धारा की दो अध्याय बताता है या पीस फुली कठे हो अवाज करें सब कुछ परें हमें नहीं लगता सरकार ये क्या बतात करें और जिस SDM ने कोई तो कोई SDM होगा कमांडर को आडर दिया होगा या पोलिस को आडर द करके कतल का बिरोद में पूरे देश वर में हर घर में झंडे हर अपने वीकल पर जंडे लगाए और कल पूरे देश में मोधी सरकार की अर्थियां जलाएंगे हर गाओं हर गली हर कूछे में हमें पूरी आशा पूरा देश एक जुठ होके ये जो हमारे उपर किसान के उपर जिस तरह से उन्हें परहार किया जुलम किया उस जुलम के विरोध में कल उठ खड़ा होगा हरम पूरा अवान करते हैं जैसे तामलाडू है केरला है आपका करनाट का पूरा साउथ इंडिया है मद्ध भारत है पूर भारत है पच्छिम भारत है उत्तर भारत है सभी सबी राजियों से सबी राजियों के लोगों से उठिये और अपनी MSP गंटी का कानून बनाने के लिए देश और किसान मजदूर के सर के उपर से कर्ज मुक्ती करने के लिए MSP 50% के तरीके से अपनी फसलों का दाम लेने के लिए लखिमपुर खिरी का अंसाब लेने के लिए के लिए पूरा करने के लिए पूरे देश बर को अवाने उठीए और ये जो हमारे उपर जुल्म ढहा रही है सरकार उसके खिलाब उठकर अपनी अवाज बुलंद कीजिए और ये दो निरने आज हमारे साथ हुमें जहां तक पंजाब सरकार का सवाल है तो आज हम बैठे थे सबी पठे आला में तो सरकार के साथ हमारी परपोजल फाइनल हो गई है अभी सरकार की ओर से कोई पंजाब सरकार जब मैं आपसे बात कर रहा हूं कोई फैसला नहीं आया तो जब तक अभी फैसला नहीं होगा तब तक पोस्ट मांडम नहीं हो सकेगा अभी हमारे लीडर से उनसे बात कर रहे हैं। आप देखें कब तक पंजाब सरकार ये फैसला करती है। और जो हमने proposal रखी थी भी आप पंजाब की territory में आगी केंदर या हर्याना पोलिस या अर्थसैनिक फूर्स हमला कर रहे हैं। तो हमने रखा क्या पंजाब सरकार 302 का पर्चा उनके उपर देगी तो उन्होंने प्रपोजल तो हमारी परवान कर ली भी या आपकी ठीक है बात तो अब देखें आगे क्या वो करते हैं और पोस्ट मार्णम में हमने बोड बनाने का निरने लिया उसकी वीडियो ग्राफी क किसान शहीद होएं पंजाब सरकार अप्शली ब्यान दे पी हम पंजाब सरकार इस युवा को शहीद करार दे रहे हैं मुझे लगता इसमें ही शाहिद काटा फटा होगा फिर भी जो भी होगा अभी मालुम चलेगा आने वाले समय में तो ये बातें अभी हुई हैं और हमा खोकिसान दोनों बॉर्डरों पर अपनी ट्रेक्टर टोलियां लेके डटे हुए हैं झाल झाल